आज आप बताइए, देश का अन्नदाता जो किसान है, फसल तो वो उगाता, मेहनत वो करता, तो उसको पता है इसमें लागत कितनी आनी है, लेकिन इसका भाव कौन तय करता?
बिल्कुल।
व्यापारी तय करता। दो गुना रेट जो सरकार निश्चित करे उससे नीचे अगर कोई व्यापारी खरीदे तो उसको जेल में डाला जाए। ये हमारे किसान मांग रहे हैं, तो इनको तकलीफ क्यों हो रही है? किसान अन्नदाता मांग रहा है कि जो एमएसपी रेट हो उससे नीचे व्यापारी ना खरीदे और जब बेचे तो उसका प्रॉफिट का एक लिमिट होनी चाहिए।
जी।
एक बात, दूसरी बात ये लाए कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग।
हाँ।
लोहिया जी ये कहते थे जो व्यापारी है अगर हमारी फसल खरीदे तो उसका जो वापस जब बेचे तो अंतर बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ताकि जो गरीबी अमीरी का जो एक गैप है वो एक लेवल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
जी। हाँ। जी।
अपने कार्यकाल में जो उन्होंने ऐतिहासिक काम किए हैं तो उसका तो मिसाल हमको लग रहा है जब तक सृष्टि रहेगी कोई तोड़ नहीं पाएगा।
जी, जी।
जो हम बम्बई कलकत्ता में नौकरी करते थे, घरों में बेचारे आके मजदूरी कर रहे हैं, नरेगा कर रहे हैं, इनको देश के नौजवान को तकलीफ नहीं है, दर्द नहीं है।
हाँ।
तो कहने का मतलब है कि ये न घर वाले हैं न परिवार वाले हैं, जाके ना हुई पैर में आई ता क्या जाने पीर पर आई।
पीर पवाई।
किसान मांग क्या रहे हैं? किसान ये मांग रहे हैं कि जब हम फसल पैदा करें तो हमारी, मोदी सरकार कहती है आपकी लागत का दो गुना, हमारी मजदूरी जोड़ लो, हमारी मेहनत जोड़ लो, उसका जो है दो गुना रेट जो सरकार निश्चित करे उससे नीचे अगर कोई व्यापारी खरीदे तो उसको जेल में डाला जाए।
हाँ।
ये हमारे किसान मांग रहे हैं, तो इनको तकलीफ क्यों हो रही है? भाई आज, आज हम अभी धान का फसल कटी थी तो धान की एमएसपी अठारह सौ सड़सठ रुपये कुछ थी, लेकिन हम लोगों ने, मैं अपने पिताजी से मैंने बात करी तो मेरा पिताजी ने ग्यारह सौ में बढ़िया धान बेचने का काम किया, कोई व्यापारी ले नहीं रहा था।
हाँ, हाँ। जी।
ये, ये योगी सरकार कह रही भंडारण क्षमता इतनी कर ली, इतना ज़्यादा कर लिया, लेकिन ये झूठ बोल रहे हैं।
जी। हुँ, हुँ।
इनके बिचौलिए जो दलाल टाइप के लोग हैं, इन लोगों ने औने पौने ले जा करके और, और सीधे रात के अंधेरे में जाकर स्टोर रूम भरने काम किया है।
जी, जी।
तो इनकी कथनी करनी फर्क है। जो किसान अन्नदाता मांग रहा है कि जो एमएसपी रेट हो उससे नीचे व्यापारी ना खरीदे और जब बेचे तो उसका प्रॉफिट का एक लिमिट होनी चाहिए।
जी।
एक बात, दूसरी बात ये लाए कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग।
हाँ।
कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग मतलब ये है कि बड़ी-बड़ी कंपनियां आएंगी हमारे यहाँ, जिला वाइज तालुका वाइज, जिस तरह ये कहेंगे तो हमारी जमीन को जैसे सरकार अधिग्रहित करे, करती है वैसे अधिग्रहित करेंगे।
हाँ। जी।
फिर क्या करेंगे, तीस साल चार साल का हमसे एग्रीमेंट कराएंगे।
हुँ, हुँ।
उसके बाद ये बड़ी-बड़ी मशीनें यहाँ उतारेंगे, हमारी छोटी-छोटी मेड़ों को बिगाड़ेंगे और बड़े-बड़े मशीनों से काम करेंगे।
जी।
फिर जो ये फसल पैदा करेंगे उस फसल का जो है ये, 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 ये उस फसल को अपने भाव से बेचेंगे।
जी, जी, जी।
तो सरकार, किसान यही तो मांग कर रहा है जो मैं पैदा करूं। आज आप बताइए, देश का अन्नदाता जो किसान है, फसल तो वो उगाता, मेहनत वो करता, तो उसको पता है इसमें लागत कितनी आनी है, लेकिन इसका भाव कौन तय करता?
बिल्कुल सही बात है।
व्यापारी तय करता। वो मारा मारा फिर रहा और ये कह रहे किसान के हित में बिल है।
हुँ।
हमको भाई बताइए कितना, क्या किसान के बेटे पढ़े लिखे नहीं है, किसान के बेटे आईएएस से नहीं है, वो समझदार नहीं है क्या?
तीन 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 कानून है।
और तमाम लोग हमारे वो वहाँ पे बुजुर्ग किसान हमारे आज कितने सैकड़ों मर गए तो इनको ये दिख नहीं रहा।
जी, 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 जी।
आज साठ पैंसठ दिन हो गया है, इनकी समझ में नहीं आ रहा है।
हाँ जी, हाँ जी। मान लिया मान लिया कि ये कानून बिल अगर जो ये बिल वापस नहीं लिया, कानून ये वापस नहीं हुआ तो क्या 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 आगे रणनीति है, क्या आगे होने वाला है?
देखो, अगर ये कानून वापस नहीं लेते हैं तो हम लोग समाजवादी पार्टी के लोग जन आंदोलन करेंगे। गांव के अन्नदाता किसान को अभी पूरी तरीके से हमारा जो किसान भाई है गांव से नहीं निकल रहा। अभी जो छोटे छोटे संगठन थे वो घेरे हुए हैं, लेकिन जिस दिन हर गांव से व्यक्ति निकलेंगे अपने अधिकार को बचाने के लिए, उस दिन निश्चित तौर पर मोदी सरकार को ये कानून बदलना ही पड़ेगा और नहीं तो एक बड़ी क्रांति होगी।
हाँ।
लोहिया जी यही कहते थे, जो व्यापारी है अगर हमारी फसल खरीदे तो उसका जो वापस जब बेचे तो अंतर बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ताकि जो गरीबी अमीरी का जो एक गैप है वो एक लेवल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
जी। हाँ, हाँ। जी, जी।
लेकिन जो मोदी सरकार है, मोदी सरकार कथनी करनी में फर्क है। ये अपने नेता परम आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी के भी नहीं मानते हैं, जो इनके और आदर्श रहे। ये आज डिक्टेटरशिप कर रहे हैं और किसानों नौजवानों के विरोध में सारे कानून बना रहे हैं। आज महंगाई चरम सीमा पे है, आज पूरे देश को ये पूरा बेच रहे हैं। जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं, जो जो देश के प्रधानमंत्री को नई उद्योग लगाने चाहिए, जो हमारे नौजवान को रोजगार मिलता, लेकिन उस देश का प्रधानमंत्री क्या कर रहा है, व्यापारियों को उन्हें पौने दाम पे बेच रहा है।
जी, जी, जी।
तो आज इनकी मंशा हमारे प्रति साफ नहीं है। हमारा जो बिल क्वालिफाई लड़का है, पढ़ा लिखा लड़का है, दस हज़ार पंद्रह हज़ार नौकरी में ही सीमित रह जाएगा, जबकि जो भारतीय संविधान में व्यवस्था है, अगर एक चपरासी भी नौकरी करता है वो भी पचास हज़ार पैंतालीस हज़ार पाता है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
तो ये सीमित रखना चाहते हैं कि देश का जो नौजवान है सरकार के विषय में न सोच पाए।
जी। उत्तर प्रदेश के अंदर अगर जो समाजवादी पार्टी आती है तो किसानों के लिए सबसे पहला काम क्या होगा?
अगर उत्तर प्रदेश में समाज, अगर नहीं समाजवादी पार्टी 2022 में सरकार बनाने जा रही है, ये हंड्रेड परसेंट आने आनी है कि हर वर्ग इनसे परेशान, व्यापारी से लेकर के किसान से लेकर नौजवान से लेकर सब लोग परेशान हैं।
आनी ही आनी है वो।
और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के नेतृत्व में सरकार बनेगी। और जब हमारे neta ji की सरकार रही है, आज जो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा विकास देख रहे हैं, जब क्षेत्रीय राजनीति का उदय हुआ है तो सबसे ज्यादा, चाहे चुंगी से आप शुरू कर लीजिए, आप चुंगी की बात कर लीजिए, नदियों पुल की बात कर लीजिए, जब किसानों को सांप काटता था उसके लिए दवाई neta ji ने रखवाई थी, पाँच लाख बीमा हमारी सरकार ने कराया।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। जी, जी।
ऑलरेडी जो दुर्घटना बीमा चल रहा है कि कोई मर जाए पाँच लाख रुपए हम सरकार दिया हु, दिया हुआ है।
हाँ, हाँ। जी हाँ, जी।
सिंचाई हमारी सरकार अखिलेश यादव ने पूरी तरीके से फ्री करी।
हाँ, हाँ।
तो हमने इतने काम तो उन्होंने सरकार मतलब किसानों के लिए किए, नौजवानों के लिए किए, बेरोजगारों के लिए किए, तो शिक्षा स्वास्थ्य और उसमें हम समाजवादी पार्टी ने बढ़ चढ़ के काम किया।
हम्म, हम्म।
अस्पताल की अगर बात करें तो आप बताइए सबसे अच्छा किसने काम किया। अगर आप कानून व्यवस्था की बात करें तो दुनिया की सबसे बेस्ट टेक्नोलॉजी माननीय अखिलेश यादव जी हंड्रेड डायल लाए।
हंड्रेड डाले लाए, आप बताइए देश में किसी प्रदेश में है, लेकिन इतने बड़े प्रदेश में उन्होंने अब ग्यारह महीने में लागू करके दिखा दिया और आज ये सरकार उसकी व्यवस्था नहीं कर पा रही है।
जी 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 जी। जी जी।
आप वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो व्यवस्था करी, स्वास्थ्य संबंधी कितनी अच्छी व्यवस्था करी।
हाँ हाँ।
तो और जब हमारी सरकार थी, दवाएं अस्पताल में होती थी, पर्चा एक रुपये दो रुपये बचता था।
हम्म हम्म।
ये सरकार आई, सब जगह दाम बढ़ा दिया है, दवाएं हैं नहीं। और, और आज बताइए कोरोना चल रहा है, इनको पूरी तरीके से गरीब आदमी के लिए ये टीका और जांच सब फ्री करनी चाहिए थी, लेकिन ये कुछ नहीं कर रहे हैं।
जी जी।
ये ये तो आज ये टारगेट बनाए, किसको देंगे, कब लाएंगे, तब तक लोग तो आधे मर जाएंगे, तमाम लोग मर भी गए। तो इनकी मंशा हमारे प्रति साफ नहीं है। ये पूंजीपतियों के हाथ देश को गिरही रख चुके हैं।
जी जी।
ये सेंट्रल पावर चाह रहे हैं, कुछ घरानों के पास पूरी देश की इकनॉमी चाह रहे हैं। इनको न जीडीपी देख रह, पा रही है, देश का नौजवान, इन बताइए आप, कोरोना इससे हजारों करोड़ों लोगों की नौकरियां चली गई। आज जो बम्बई कलकत्ता में नौकरी करते थे, घरों में बेचारे आके मजदूरी कर रहे हैं, नरेगा कर रहे हैं।
हाँ।
इनको देश के नौजवान को तकलीफ नहीं है, दर्द नहीं है। तो कहने का मतलब है कि ये न घर वाले हैं न परिवार वाले हैं, जाके ना हुई पैर में आई ता क्या जाना पीर पर आई।
पीड़ पवाई जी जी जी।
तो ये लोग के को हमारे प्रति इनके कोई दर्द नहीं है। ये जो अपनी पत्नी का ना हुआ, जो घर परिवार वाला ना हुआ, तो समाज की बात नहीं कर सकता।